हाय एवरीवन, आज मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल वीडियो लेकर के आई हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी कि आधा लीटर दूध से हम चार अलग अलग फ्लेवर की icecream कैसे बनाएं, वो भी बिल्कुल बाजार जैसी icecream. इस वीडियो को देखने के बाद आप रियली कभी भी बाजार से icecream नहीं खाएंगी। सुपर सॉफ्ट क्रीमी icecream बनेगी। सिर्फ एक सीक्रेट चीज़ के साथ हम ये icecream बनाने वाले हैं। रियली फ्रेंड्स, आपको आज का वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स, देर न करते हुए शुरू करते हैं आज की स्पेशल icecream की recipe. Hi friends, welcome back to Raksha ki Rasoi. आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ बहुत बढ़िया रेसिपी। उम्मीद है आपको आज की रेसिपी बहुत पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। अब icecream के लिए सबसे पहले हम बनाएंगे इसका बेस। एक बेस से हम अलग अलग फ्लेवर की icecream बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस बेस को हम तीन तरीके से बना सकते हैं। मैं तीनों तरीका ही आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। आपको जो इजी लगता है, जो बेस्ट लगता है, आप उसको यूज कर सकते हैं। तो जो हमारा पहला मेथड है वो है बिस्किट। लेकिन यहाँ पर आपको अनफ्लेवर्ड बिस्किट लेनी है, कोई chocolate flavour, orange flavour, mango flavour नहीं होना चाहिए। जो नॉर्मल बिस्किट है या पार्ले जी बिस्किट भी ले सकते हैं। अब जो दूसरी चीज़ है वो है कॉर्नफ्लोर। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर है तो आप कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल करके icecream बना सकते हैं। तो मैं अभी आगे प्रोसीजर में बताऊंगी कि आपको कितनी क्वांटिटी में लेना है और कौन सी चीज़ कितनी लेनी है। जो तीसरा हमारा चीज़ है वो है गेहूं का आटा। जो गेहूं का आटा होता है, नॉर्मल चक्की वाला आटा जिससे हम रोटियां बनाते हैं, इसमें ग्लूटेन पाया जाता है, जिसकी वजह से दूध में गाढ़ापन आएगा और हमारा बेस बन करके तैयार होगा। तो ये आटा सभी के घर पर मिल जाता है।
तो आज हम इसी से icecream बनाना सीखेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले एक कढ़ाई रखेंगे और इसमें हम डालेंगे आधा लीटर दूध। हम यहाँ पर फुल क्रीम दूध ले रहे हैं और जितनी मलाई थी हम सारी मलाई भी साथ में ले लेंगे। तो हमारे यहाँ भैंस का दूध आता है, काफ़ी गाढ़ा है। icecream हो या कुल्फ़ी, अगर दूध अच्छा गाढ़ा है तो उसका फ्लेवर और बढ़िया निखर के आता है। तो कोशिश करिए दूध अच्छा गाढ़ा हो, अगर नहीं भी है तो भी इस icecream में चल जाएगा। थोड़ा सा आप उसको पका लीजिए दो तीन मिनट तक, तो थोड़ा सा थिक हो जाएगा, यानी कि गाढ़ा हो जाएगा। तो चलिए इस दूध में हम उबाल आने देते हैं। जब तक दूध में उबाल आ रही है तो यहाँ पर अलग एक कटोरी में हम लेंगे गेहूं का आटा। तो नॉर्मल जो हमारी छोटी वाली स्पून होती है हम उसी से मेज़रमेंट कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम आधा लीटर दूध के हिसाब से लेंगे ढाई चम्मच गेहूं का आटा, इससे ज़्यादा आपको नहीं लेना।
हाँ, अगर दूध जो है आपका गाढ़ा नहीं है ज़्यादा तो आप तीन चम्मच भी इसमें डाल सकते हैं। तो अब हम पानी डाल करके इसको अच्छे से घोल लेंगे। तो पहले से ही हमें इसको घोल करके रख लेना है ताकि हम जब दूध में इसको डालेंगे तो गुठलियाँ ना पड़ें। अब आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि रक्षा, गेहूं के आटा से icecream कैसी लगेगी? तो मैं आपको बता दूं, इससे पहले भी मैं एक icecream शेयर कर चुकी हूँ, उसको कम से कम चालीस लाख लोगों ने देखा है, बहुत लोगों ने इसकी icecream बनाई है।
बहुत ही डिलीशियस बनी। तो हम जो बेस बनाने वाले हैं, गेहूँ के आटा से बनाएँगे। बिल्कुल भी आपको टेस्ट समझ नहीं आएगा। मैं गारंटी देती हूँ, बहुत ज़्यादा टेस्टी आपको ये icecream लगेगी। तो चलिए दूध जो है अच्छे से उबलने लगा है, आप देख सकते हैं इसमें उबाल आ गई है। अब हम इस गोल को इसमें डालेंगे दूध में और मिलाते जाएँगे। तो इकट्ठे नहीं डालना है, थोड़ा डालना है, फिर इसको अच्छे से मिक्स करना है, फिर थोड़ा डालना है, फिर अच्छे से मिक्स करना है। इसी तरह से हम धीरे धीरे पूरा घोल डाल देंगे। तो लीजिए हमने सारा घोल डाल दिया है।
अब हम इस घोल को लगातार एक मिनट तक दूध में अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि बिल्कुल भी गुठलियाँ ना पड़ पाएँ। तो चलिए इसको हम लगातार चलाएँगे। तो आप देख सकते हैं दूध पहले से काफ़ी गाढ़ा हो गया है और अभी हम इसको थोड़ा और चलाएँगे तो ये और भी गाढ़ा हो जाएगा। अब इसमें हम डालेंगे चीनी। तो चीनी मैं यहाँ पर लगभग डेढ़ कप डाल रही हूँ। आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, आप कितना मीठा पसंद करते हैं या कितन उस हिसाब से इसमें डाल सकते हैं। सजेस्ट करूँगी थोड़ी सी ज़्यादा ही डालें क्योंकि जब icecream बन जाती है तो उसकी मिठास कुछ कम हो जाती है। तो चलिए चीनी भी अच्छे से मेल्ट हो गई है और हमने दूध को एक डेढ़ मिनट तक और पका लिया है। तो आप फाइनली देख सकते हैं कि दूध काफ़ी थिक हो गया है, इसमें गाढ़ापन आ गया है और इसको लो फ्लेम पर आपको पकाना है ताकि गेहूँ का आटा जो है कच्चा ना लगे। ठीक है, ऐसा नहीं करना है कि डाला जल्दी जल्दी उबाला और ख़त्म, गैस बंद कर दी, बिल्कुल ऐसा नहीं करना है। धीमी फ्लेम पर लगभग आपको तीन चार मिनट तक इसको पकाना होगा। अब दूध ठंडा हो चुका है, आप देख सकते हैं, और इसका थोड़ा सा ये थिकनेस और बढ़ गई है। अब दूध हमारा बिल्कुल परफेक्टली बन चुका है। अब icecream जमाने के लिए हम यहाँ पर ले रहे हैं एक बॉक्स। तो ये icecream का ही बॉक्स है। अगर आपके पास इस तरह का बॉक्स नहीं है तो आप बच्चों का लंच बॉक्स ले सकते हैं, या कोई भी आपके पास डिब्बा डला हो जिसका ढक्कन भी हो साथ में, ऐसा कोई सा भी आप डिब्बा ले सकते हैं। और सारे दूध को हम इस बॉक्स में डाल देंगे और इसका ढक्कन बंद करके icecream को जमने के लिए रख देंगे। यहाँ पर ज़रूरी पॉइंट, icecream लगभग 50% तक जम जानी चाहिए, यानी कि आधे से ज़्यादा icecream जम जानी चाहिए। तो लगभग तीन से चार मिनट लगेंगे, डिपेंड करता है आपकी फ्रिज पर कितना टाइम लगता है। तो चलिए हम icecream को जमने देते हैं। तीन चार घंटे बाद जब आपकी icecream जम जाए तो आपको यहाँ पर इस तरह से आपके पास कटोरियाँ सभी के घर पर मिल जाती हैं। अगर ऐसी नहीं है तो कांच के इस तरह से छोटे-छोटे से बाउल हो वो भी चल जाएंगे, या नाश्ता वाले इस तरह से बाउल होते हैं तो ये भी चल जाएंगे, या ये सब कुछ नहीं है तो स्टील की कटोरियाँ तो सभी घरों में मिल जाएंगी, तो आप वो भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर आपको जितने फ्लेवर की icecream जमाना हो आप उतनी ही कटोरियाँ यहाँ पर ले लीजिए। अब icecream हम चेक कर लेते हैं जमी या नहीं। तो icecream जो है जम चुकी है, पचास परसेंट तक जम गई है, आप देख सकते हैं। साइड में ज़्यादा अच्छे से जमी है और सेंटर में थोड़ा बहुत रह गई है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। पचास परसेंट तक icecream जम जानी चाहिए। तो अब इस सारी icecream को हम डालेंगे मिक्सी के जार में। आप देखते होंगे मैं हर icecream में आपको सजेस्ट करती हूँ कि आप इसको दोबारा चर्न ज़रूर करिए। अब एक यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है, कुछ लोग कह रहे हैं, मैम, मेरी icecream में आइस जम गई है, उतनी अच्छी नहीं बनी। तो आपकी गलती कहाँ है? आप जैसे ही icecream को चर्न करें दोबारा, तुरंत ही उसको मोल्ड में डाल करके फ्रिज में रख दीजिए, यानी कि फ्रीज़र में रख दीजिए। यहाँ पर अगर आपने देर कर दी, पाँच दस मिनट तक रखे रहने दिया तो icecream रियली सॉफ्ट नहीं बनेगी। तो icecream बहुत ज़्यादा है तो इसको हम दो भागों में चर्न करेंगे। तो चलिए, सबसे पहले तो हमने आधी icecream को निकाल लिया है और इसको हम मिक्सी में फिर से चला लेते हैं। तो हमने icecream को अच्छे से चर्न कर लिया है। अब यहाँ पर हम पहले दो फ्लेवर की बनाएँगे, फिर दो फ्लेवर की बनाएँगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बनाने वाले हैं पाइनएप्पल और स्ट्रॉबेरी फ्लेवर की। तो यहाँ पर मेरे पास पाइनएप्पल और स्ट्रॉबेरी के फ्लेवर रखे हुए हैं। अगर आपके पास इमल्शन है, इमल्शन में क्या होता है, कलर भी होता है और फ्लेवर भी होता है। तो ये इमल्शन नहीं है, ये फ्लेवर ही है। तो इनका मैं इस्तेमाल करूँगी और साथ में ही हमारे पास है ये food colour. Pineapple yellow colour की होती है तो मेरे पास येलो कलर है और पिंक कलर है, ठीक है, क्योंकि स्ट्रॉबेरी पिंक कलर की होती है। तो हम food colour और फ्लेवर दोनों ही अलग अलग ले रहे हैं। तो चलिए हम सबसे पहले दो फ्लेवर में icecream बनाएँगे। तो ऐसा ही आप करें, दो दो करके ही चर्न करें, क्योंकि अगर बहुत टाइम तक बाहर रखी रहेगी तो आपकी जो icecream की सॉफ्टनेस है वो नहीं आ पाएगी। तो लीजिए हमने दोनों बाउल में icecream को ट्रांसफ़र कर लिया है और अब हम इसमें आ, सबसे पहले हम एसेंस डालेंगे पाइनएप्पल फ्लेवर का। तो आपको थोड़ा सा डालना होता है, ज़्यादा नहीं डालना होता है, लगभग आठ दस बूंदे ही आपको डालना होगा। और इसमें हम डालेंगे येलो कलर।
ये जो एसेंस या फ्लेवर है, food colour है, ये आसानी से ऑफलाइन मिल जाते हैं, वरना आप ऑनलाइन मंगा सकते हैं। अगर आपके पास फ्लेवर नहीं है तो आप डायरेक्टली इसमें पाइनएप्पल को क्रश करके डाल सकते हैं या स्ट्रॉबेरी को क्रश करके डाल सकते हैं। तो लीजिए, हमने येलो food colour को अच्छे से मिला दिया है, तो तैयार है हमारी पाइनएप्पल फ्लेवर की icecream का बैटर। तो सबसे पहले तो हमें एक काम करना है कि फॉइल पेपर लेकर के इसको अच्छे से कवर कर देना है। ये काम आपको बहुत ज़रूरी है करना। फॉइल पेपर नहीं है तो आप किसी भी रैपिंग पेपर से भी इसको अच्छे से कवर कर दीजिए। अगर कवर अच्छे से नहीं होगा तो उसमें आइस जमेगी और आपकी जो कुल्फ़ी है या icecream है एकदम सॉफ्ट नहीं बनेगी। तो हमने इसको ढक करके रख दिया है, इसको हम साइड में रख देते हैं और जब तक दूसरे फ्लेवर की icecream तैयार कर लेते हैं। अब यहाँ पर हम ले रहे हैं स्ट्रॉबेरी फ्लेवर, तो इसके भी हम आठ दस बूंदे इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा हम पिंक कलर डाल देते हैं, क्योंकि टेस्ट तो आ जाएगा लेकिन कलर भी होना चाहिए ना स्ट्रॉबेरी वाला, तो हम वही डाल देंगे इसमें पिंक कलर और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो लीजिए स्ट्रॉबेरी फ्लेवर की icecream का बैटर भी बन करके तैयार है। सेम उसी प्रोसीजर में इसको भी हम फॉइल पेपर से कवर कर देंगे। यहाँ पर ज़रूरी बात जो मैं बताना भूल गई, अगर आप कॉर्नफ्लोर ले रहे हैं तो भी आपको उतनी ही क्वांटिटी में लेना है जितना हमने गेहूँ का आटा लिया है। बिस्किट ले रहे हैं तो आप ढाई चम्मच की जगह तीन चम्मच ले लीजिए, बस उससे ज़्यादा मत लीजिए वरना बिस्किट का फ्लेवर आ जाएगा। केवल थिकनेस बढ़ाने के लिए हमें इनका इस्तेमाल करना है।
तो हमने दो फ्लेवर की icecream बना ली और अगले जो दो फ्लेवर हैं वो हम बनाने वाले हैं chocolate syrup से। तो chocolate syrup ईजिली मार्केट में मिल जाते हैं आजकल, इस तरह से पैकेट्स में आते हैं या इसकी शीशी आती है। और अगर ये सब नहीं है आपके पास तो डेयरी मिल्क चॉकलेट हो या डार्क चॉकलेट या कंपाउंड चॉकलेट, इनमें से कोई भी हो उसको आप ग्रेट कर लीजिए, थोड़ा सा गर्म पानी मिला दीजिए तो ये मेल्ट हो जाएगी और इसका शीरा बन करके तैयार हो जाएगा। और जो चौथा फ्लेवर है वो हम बनाने वाले हैं वनीला फ्लेवर से, तो ये आराम से मार्केट में मिल जाता है। तो चलिए अब हम अगली जो icecream बची हुई है उसको भी हम चर्न कर लेते हैं। तो देखा आपने, मैंने दो बार में चर्न किया है ताकि इकट्ठे ना करना पड़े, और दो को मैंने फ्रिज में जमने के लिए रख दिया है और इसको भी हम चर्न कर लेते हैं। अब इससे बैटर को हम फिर से दो अलग बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब इसमें डालेंगे हम chocolate syrup. तो chocolate syrup तो ऐसी चीज़ है, आप थोड़ा ज़्यादा भी डाल दें तो और बढ़िया फ्लेवर आएगा, बच्चों को भी बहुत पसंद होता है। तो इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं इसका कितना प्यारा कलर आ गया है। अगर आपको थोड़ा कम लाइट लग रहा है तो और भी chocolate syrup आप ऐड कर सकते हैं। और इन दोनों icecream को हम ऊपर से सजाने वाले हैं ड्राई फ्रूट्स से, क्योंकि जो स्ट्रॉबेरी या पाइनएप्पल था वो भी सजा सकते थे, बट मुझे नहीं लगता कि उसमें ड्राई फ्रूट्स डालने की ज़रूरत है। तो इसको भी हम अच्छे से कवर कर देंगे। ये काम आपको तुरंत करना है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा वनीला का फ्लेवर, और इसमें कोई भी कलर ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो वनीला icecream होती है वो क्रीमी ही होती है, वाइट कलर की कह लीजिए या क्रीम कलर की होती है। तो इसको भी हम मिक्स कर देते हैं और इसे भी हमने ड्राई फ्रूट से सजा दिया है और इसमें भी हम फॉइल पेपर लगा करके इसको बंद कर देंगे। तो लीजिए हमारी चारों फ्लेवर की icecream जमने के लिए बिल्कुल तैयार है। इनको हम फ्रीज़र में रख देते हैं। तो लीजिए icecream बहुत अच्छे से जम चुकी हैं। लगभग पाँच छः घंटे मुझे और लगे इसको जमाने में। तो सभी icecream बहुत बढ़िया जमी है। अगर बहुत ज़्यादा टाइट जम जाती हैं तो इनको आप थोड़ी देर के लिए बाहर निकाल करके रख दीजिए ताकि ये सॉफ्ट हो जाएं। तो चलिए अब हम icecream को निकाल लेते हैं। तो मैं यहाँ पर स्कूपर से इसको निकाल रही हूँ। आप इसको डायरेक्टली जैसे मन मुताबिक शेप में कट कर सकते हैं। तो हम इसकी बॉल्स बनाने वाले हैं। तो लीजिए तैयार है हमारी चॉकलेट फ्लेवर icecream. बहुत ही क्रीमी, बहुत ही सॉफ्ट है। मैं अभी आपको दिखाऊंगी। तो इसको हम थोड़ा थोड़ा सा ड्राई फ्रूट से डेकोरेट कर देते हैं। और ये है हम सबकी फेवरेट स्ट्रॉबेरी फ्लेवर की icecream. रियली ये icecream तो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है ये फ्लेवर। तो चलिए अब निकाल लेते हैं अपनी पाइनएप्पल फ्लेवर की icecream. तो ये देखिए कितनी क्रीमी icecream बनी है। सभी बहुत ही क्रीमी icecream बनी है, बहुत ही सुपर सॉफ्ट हैं। और आप लोगों से प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है कि ध्यान से वीडियो देखा करिए, मेरी बातों को सुना करिए, तो आपकी icecream कभी भी गड़बड़ नहीं होगी। और मैं हर बार कहती हूँ कि जब भी आप चर्न करें इसको बहुत ही टाइटली एकदम बंद करके रखें कि बाहर की एयर अंदर ना जाने पाए, तभी आपकी icecream बहुत सॉफ्ट बनेगी। तो ये देखिए हमारी वनीला icecream भी तैयार है। सारी हमारी icecream बन करके बिल्कुल तैयार हैं। तो चलिए अब मैं आपको इनको कट करके दिखाती हूँ कि ये कितनी सॉफ्ट बनी है।
तो वनीला icecream में मैंने थोड़ा सा इसमें chocolate syrup डाल दिया है। तो चलिए अब हम इसको कट करके आपको दिखाते हैं। ये देखिए कितनी सॉफ्ट icecream बनी है। ऐसा नहीं है कि यही icecream हमारी सॉफ्ट बनी है, सभी icecream बनी है और जैसी दिख रही है खाने में उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी है। बहुत से लोगों से मेरी icecream अच्छी बन रही है और कुछ लोगों का कमेंट आ रहा है कि मैम मेरी icecream अच्छी नहीं बनी, तो आपसे कोई ना कोई मिस्टेक हुई होगी। बकाया icecream बहुत अच्छी बन रही है। मैं जितने भी वीडियो शेयर कर रही हूँ मैं पर्सनली बता रही हूँ कि icecream सभी बहुत टेस्टी बन रही हैं। आप सभी देख सकते हैं, खुद समझ सकते हैं कि ये कितनी ज़्यादा सॉफ्ट icecream बनी है। ये देखिए, तो इसी तरह से आप भी घर पर एक बेस से अलग-अलग फ्लेवर की icecream बना सकते हैं। आप आपके पास इन फ्लेवर के अलावा भी जो फ्लेवर हो आप इसी बेस से सारे फ्लेवर की icecream बना सकते हैं। ऑरेंज फ्लेवर हो, मैंगो फ्लेवर हो, सभी बहुत बढ़िया बनेगी। तो गाइज़ उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। Thank you.